हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? मस्त मजे में एकदम। तो welcome to doubt clearing series, जहां आप मुझे अपने डाउट्स भेजते हैं और मैं आपको उनका वीडियो सॉल्यूशन प्रोवाइड करता हूं। अगर आप भी अपने डाउट हमें भेजना चाहते हैं तो ऐप अभी डाउनलोड करें, edu mansion App आप प्ले स्टोर में जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं या नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक में जाकर के आप ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, जहां आप हमें अपना डाउट्स भेज सकते हैं। चलिए, तो आज ये एक डाउट है एवरेज का। एवरेज बहुत इंपॉर्टेंट है aissee के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि 2021 में 6 क्वेश्चंस थे, 2020 में 5 क्वेश्चंस थे, तो 5 और 6 क्वेश्चन सिर्फ एवरेज चैप्टर से आना, it's a very big thing. Okay, so ये एक एवरेज का क्वेश्चन है, एवरेज चैप्टर का, मैथमेटिक्स का, तो मैं इसका जल्दी से आपको डिस्कशन करता है। तो batsman score 87 run in the seventeenth match, seventeenth match में कितना रन बनाया? 87, ठीक है। और इस मैच के बाद जो एवरेज था वो 3 से बढ़ गया। मतलब अगर मैं ये बोलूं कि 16 मैच के तक एवरेज कितना था x, तो 17 मैच के बाद एवरेज कितना हो गया x plus 3। बात समझ में आई? 16 मैच तक एवरेज कितना था x, तो 17वें मैच में एवरेज कितना हो गया x plus 3। ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूं, ऐसा सवाल बोल रहा है। Find average after seventeenth match, seventeenth match के बाद एवरेज बताना है, मतलब x plus 3 की वैल्यू बतानी है, x की नहीं बतानी, किसकी बतानी है? x plus 3 की। चलो तो मान लेते हैं कि सिक्सटींथ मैच तक, सिक्सटींथ मैच तक एवरेज जो था वो कितना था x, तो सेवनटींथ मैच के बाद एवरेज कितना हो जाएगा x plus 3। Clear? एकदम आसान है। मान लिया कि सिक्सटीन मैच तक एवरेज कितना था x, तो 17 मैच के बाद कितना हो जाएगा x plus 3। अब 17 मैच के बाद अगर मेरे को एवरेज निकालना है तो मैं क्या करूंगा, 17 मैच तक के सारे नंबर ऐड करूंगा, सारे रन अपॉन 17 करूंगा। यही तो करते थे एवरेज निकालने के लिए, sum of all the observations upon number of observations. तो कितने हैं नीचे तो 17 मैच, और ऊपर क्या लिखने हैं पूरे 17 मैच के रन्स का एडिशन। तो कैसे निकालें सर? तो 16 मैच का देखो एवरेज कितना था x, तो 16 मैच में कितने रन आए होंगे x into सोलह, क्योंकि एवरेज है ना, एवरेज कितना है x 16 match का, तो एवरेज क्या होता है, एवरेज होता है sum of observations upon number of observations, है ना। तो 16 मैच का एवरेज दिया है और 16 मैच दिया है, तो 16 मैच का पूरा सम ऑफ रन्स आ जाएगा सबका, कितना 16 इंटू एक्स, मतलब 16 मैच तक जो टोटल रन थे वो कितने थे 16 एक्स। और 17वें मैच में कितना रन बना, 17वें मैच में बना 87 रन। तो टोटल 17 मैच तक रन कितने हो गए six x, sixteen x plus eighty seven upon 17 करेंगे तो ये एवरेज किसके बराबर है x plus 3।
सत्रह मैच के बाद कितना एवरेज है? X प्लस थ्री। तो अब इसको सॉल्व कर दो, 17 को उधर ले जाओ, इसको पूरे को सॉल्व करेंगे तो x की वैल्यू आ जाएगी। लेकिन याद रखना अपन को x की वैल्यू नहीं देनी, अपन को किसकी वैल्यू देनी है? X प्लस थ्री की। गलती कर देते हैं कई लोग और x के आंसर आ गया तुरंत टिक करते हैं। ना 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 ना, x प्लस थ्री सत्रह मैच के बाद क्या एवरेज है ये बताना है, तो x प्लस थ्री आप टिक करोगे। तो जल्दी से इसको सॉल्व कर लेते हैं। 17 को उधर ले जाते हैं तो 16x plus eighty seven is equal to seventeen x plus seventeen into three. Seventeen x, ये सिक्सटीन एक्स को उधर लेंगे तो minus seventeen minus sixteen is x is equal to eighty seven minus, ये पूरा यहाँ पर प्लस है उधर जाएगा तो माइनस, तो सेवनटीन इंटू थ्री कितना होता है? सेवन थ्री ट्वेंटी वन का one carry two, three one three four five fifty one, तो eighty seven minus fifty one, seven minus one is six, x की वैल्यू आ जाएगी seven minus one is six, eight minus five three, thirty six. एक सेकेंड, लेकिन थर्टी सिक्स आंसर नहीं देना, थर्टी सिक्स ऑप्शन होगा आप टिक मार दोगे। ना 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 ना, ऐसी गड़बड़ी कभी मत करना। आंसर क्या देना है? X प्लस थ्री, तो x प्लस थ्री तो thirty six plus three plus three, thirty nine is the answer. चमक गया, बहुत आसान था। पहले मान लिया कि 16 मैच तक एवरेज कितना x, तो 16 ओवर तक टोटल रन कितने हो गए 16 इंटू एक्स, और सत्तरवें मैच में कितना रन था 87, तो 16x प्लस 87 टोटल रन हो गए 17 मैच तक अपॉन 17, एवरेज आ गया, और ये एवरेज कितना x प्लस थ्री। बाकी क्रॉस मल्टीप्लाई किया, सॉल्व किया तो x की वैल्यू है 36, लेकिन देनी थी x प्लस थ्री की वैल्यू, तो 39 इज द आंसर. बोलो चमक गया क्या सबको अच्छे से? चलो, मैंने और shresth sir ने मिलकर के आपके लिए प्रॉपर पूरा AISSEE class 6 के लिए फुल प्रूफ कोर्स बनाया है, जिसमें मैथ्स, इंग्लिश, जीके, जीएस और आईक्यू के पूरे video lectures, PDF, module, exercise, previous year questions with solutions दिए हुए हैं। मतलब अगर आप ये इतना कर लोगे तो गारंटीड है कि आपका AISSE में सिलेक्शन होना पक्का है, अगर आप ईमानदारी से सारे क्वेश्चंस कर रहे हो, डाउट क्लियरिफाई कर रहे हो, सारी चीजें कर रहे हो तो ठीक है। तो अगर आप इसके पूरे फ्री वीडियोस देखना चाहते हैं, बहुत सारे फ्री मॉड्यूल्स और फ्री स्टडी मटेरियल इस ऐप में दिए हुए हैं, तो ऐप डाउनलोड कर लो अगर नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, और फिर वहां पर जाकर आप चेक कर सकते हो, और अगर आपको अच्छा लगे तो आप रजिस्टर कर सकते हो। ठीक है क्या? चलो तो फिर मिलूंगा आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।